अस्सलाम वालेकुम आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ basbousa बनाने की रेसिपी, जो कि एक egyptian dessert है, या फिर आप इसको Middle Eastern dessert भी कह सकते हैं। बहुत ही टेस्टी ये डेज़र्ट है। एक तरह का ये suji ka cake है, जो कि बहुत आसानी से बन जाता है। तो चलिए देखते हैं इसको बनाने के लिए हमें क्या क्या चाहिए। Basbousa बनाने के लिए सबसे पहले हम लेंगे एक मिक्सिंग बोल और इसमें हम डालेंगे एक कप और वन थर्ड कप सूजी यानी कि रवा। यहाँ पर हम बारीक सूजी का इस्तेमाल करेंगे। अगर आप इसको वेट में मेज़र करेंगे तो ये 250 ग्राम है। और इसमें हाफ़ कप डालेंगे पिसी हुई शक्कर। इसको अगर आप वेट में मेज़र करेंगे तो ये 60 ग्राम है, 60 ग्राम है। वन थर्ड कप डालेंगे तेल या फिर आप मक्खन भी डाल सकते हैं। वेट में मेज़र करेंगे तो ये 80 एम एल के करीब है। अच्छे से इसको मिला देंगे, बिल्कुल लम्प फ्री कर लेंगे। या तो आप हाथों से मिला लीजिएगा या फिर स्पैचुला से इस तरह से मिला लीजिएगा जैसे कि मैं मिला रही हूँ। और इसको बिल्कुल ब्रेड क्रम्स की तरह बना लेंगे। तो ये देखिए मैंने इसको अच्छे से मिला दिया है और ये बिल्कुल जैसे कि ब्रेड क्रम्स होते हैं उसकी फॉर्म में आ गया है, बिल्कुल वैसे ही लग रहा है, यानी कि इसमें बिल्कुल भी अब लम्स नहीं है। अब हमें इसमें हाफ़ कप यानी कि 50 ग्राम डालना है coconut powder, जिसको कि नारियल का पाउडर भी बोलते हैं। और एक कप डालेंगे नॉर्मल टेम्परेचर का दूध और इन सभी INGREDIENTS को बहुत अच्छे से मिला देंगे। अब दो INGREDIENTS और रह गए जो कि हमें इसमें ऐड करने हैं। एक टीस्पून डालेंगे baking powder और एक टीस्पून vanilla essence डालेंगे। अच्छे से इसको मिला देंगे और अब इसको हम पाँच से सात मिनट के लिए रेस्टिंग के लिए रख देंगे, जिससे कि जो सूजी है वो थोड़ी सी फूल जाएगी। अब हम एक बेकिंग मोल्ड लेंगे जिसमें कि हमें basbousa बनाना है और इसको ग्रीस कर लेंगे। थोड़ा सा तेल डालकर इसको चारों तरफ स्प्रेड कर लेंगे, इसके साइड्स में भी और सेंटर में भी। और एक टीस्पून के करीब रवा यानी कि सूजी इसमें स्प्रिंकल कर देंगे इस तरह से। तो यहाँ पर हमारा मोल्ड रेडी है। और इधर हमारे मिक्सचर को रखे हुए तकरीबन सात से आठ मिनट हो गए, तो हम इसको ट्रांसफ़र कर देंगे अपने तैयार करे हुए मोल्ड में और इसको स्मूथ कर लेंगे इस तरह से। और अब हमें इसमें इस तरह के मार्क्स बना लेने हैं। इधर मैंने ये दस बारह भीगे हुए बादाम लिए हुए हैं जिनका मैंने छिलका उतार दिया है। इसको हमें इसके ऊपर इस तरह से अरेंज कर देना है। उधर मैंने अवन को 180 डिग्री सेंटीग्रेड पर प्री हीट होने के लिए रख दिया है। जब हमारा अवन प्री हीट हो जाएगा तब हमें अपनी इस डिश को अवन में रख देना है और 180 डिग्री सेंटीग्रेड पर 20 से 25 मिनट के लिए इसको हमें बेक करना है। वैसे सबकी अवन की टाइमिंग्स अलग अलग होती हैं, तो आप अपने अवन के हिसाब से इसको बेक कर लीजिएगा।
इधर हमें इसका sugar syrup यानी कि शीरा तैयार कर लेना है। एक पैन में हम हाफ़ कप शक्कर लेंगे और हाफ़ कप ही पानी डाल देंगे। आपको बहुत मिठास पसंद है तो फिर आप एक एक कप शक्कर और एक कप पानी का इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन मेरे हिसाब से हाफ़ कप शक्कर का जो सिरप है वो सफिशिएंट है। अब मैंने इसमें एक नींबू का स्लाइस भी डाल दिया जिससे कि इस सिरप का टेस्ट अच्छा आता है। आप इसमें एक टीस्पून kewra water या फिर rose water या फिर orange blossom का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पर हमें एक या दो तार की चाशनी नहीं बनानी है, सिंपली शक्कर को मेल्ट कर लेना है। तो मीडियम फ्लेम पर इसको जब तक पका लेंगे जब तक शक्कर कम्प्लीटली मेल्ट नहीं हो जाती है। तो ये देखें, शक्कर के अच्छे से पानी में घुल जाने तक मैंने इसको मीडियम फ्लेम पर पका लिया है और हमारा sugar syrup तैयार है। अब हमें इसमें से ये लेमन का स्लाइस निकाल देना है, गैस की फ्लेम को बंद कर देना है और इसको थोड़ा सा ठंडा होने के लिए रख देना है। इधर हमारा basbousa बहुत अच्छे से बेक हो चुका है। मैंने पाँच मिनट के लिए इसको ऐसे ही अवन में छोड़ दिया था। जब अवन ऑफ हो गया तो पाँच मिनट के लिए मैंने इसको छोड़ दिया था अवन के अंदर ही। इधर हमें इसको चेक भी कर लेना है ये अंदर तक पका है या नहीं, तो एक नाइफ़ डालकर देख लेंगे। अगर ये साफ़ आ रहा है इसका मतलब है ये अच्छे से पक चुका है। अब हमने जो इसमें निशान बनाए थे उसको हम प्रोमिनेंट कर लेंगे, यानी कि इसके ऊपर फिर से हमें चाकू इस तरह से फेर देना है। तो ये देखें, यहाँ पर हमारा basbousa रेडी है। अब हमें इसमें डालना है sugar syrup. अभी यहाँ पर जब आपका basbousa गर्म ही हो उसी टाइम आपको इसमें sugar syrup डाल देना है। आधा मैं अभी डाल रही हूँ, आधा जब मैं सर्व करूँगी तो प्लेट्स में डालूँगी। और बस अब ये रेडी है। अब मैं आपको इसको कट करके भी दिखाती हूँ। तो इसको कर लेते हैं कट। ये देखें, ये देखें अंदर से भी ये एकदम परफेक्टली कुक्ड है, बहुत अच्छे से बेक हुआ है और बहुत आसान भी है बनाना। आपने देखा ही इसको बनाना कितना इजी था। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने इसको सर्व कर लिया है और सर्व करते टाइम इसमें दो तीन टेबल स्पून ऊपर से sugar syrup डाल दीजिएगा। जिनको पसंद हो उनके लिए डालिएगा, जिनको sugar syrup ज़्यादा नहीं पसंद है उनके लिए मत डालिएगा। और आप देख सकते हैं बहुत मज़ेदार हमारा basbousa बनकर रेडी है। उम्मीद करती हूँ आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो इसको लाइक ज़रूर करिएगा, फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर ज़रूर करिएगा। चैनल पर पहली बार आएँ तो मेरी आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है, बिना सब्सक्राइब किए मत जाइएगा। Thank you.